जैसे को तैसा। एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी। उसे दूसरों को मूर्ख बनाने में बहुत मजा आता था। एक दिन लोमड़ी ने सारस को दावत के लिए बुलाया। लोमड़ी ने सारस को खीर एक चिचले से बड़े थाल में परोसा। सारस की चोंच लंबी होने के कारण वह खीर नहीं खा सका। अंत में निराश होकर वह भूखे पेट ही वापस लौट आया। सारस ने बदलाने के लिए लोमड़ी को दावत पर अपने घर बुलाया। लोमड़ी दावत के लिए सारस के घर पहुँची। सारस ने टमाटर का सूप बनाया और इसे एक संकरे मुँह वाले बर्तन में परोसा। बर्तन का मुँह संकरा होने के कारण लोमड़ी सूप को नहीं पी सकी। अब उसे अपनी गलती का एहसास हो गया। वह अपने किए पर बहुत पछताई। बच्चों, इसलिए कहा गया है कि बुरे काम का नतीजा बुरा ही होता है।